नमस्कार और स्वागत। मेरा नाम है lalit और आप जुड़ चुके हैं Legal Clinic by Lalit के साथ। आज बात करेंगे Fundamental Duties की जो दी गई हैं Part IV A के Article 51 में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक और आज हम जानेंगे Fundamental Duties के इंट्रोडक्शन और हिस्ट्री के बारे में। फिर बात करेंगे सरदार Swaran Singh Committee की, फिर कौन-कौन सी हैं फंडामेंटल ड्यूटी, क्या-क्या होती हैं, उनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिर इसके फीचर्स की बात करेंगे, फिर सिग्निफिकेंस की बात करेंगे, क्रिटिसिज्म की बात करेंगे कि और क्रिटिक्स Fundamental Duties के बारे में क्या कहते हैं, और फिर बात करेंगे इंपॉर्टेंट केस लॉज की जो Fundamental Duties से रिलेटेड है। तो चलिए करते हैं टॉपिक को शुरू। तो Fundamental Duties के बारे में सबसे पहले जान लीजिए कि ये Part IV A Article 51 में दी गई हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि ड्यूटीज और राइट इनसेपरेबल हैं, यानी आपके जो राइट्स हैं, जो आपके अधिकार हैं, उनको आपके कर्तव्यों से अलग नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? आप इस बात को ऐसे समझिए कि शादी करना, right to marry and right to have a family is a fundamental right. साथ ही आपकी ये भी ड्यूटी बनती है कि आप अपनी धर्मपत्नी का ध्यान रखें, आप अपने बच्चों का ध्यान रखें। इसीलिए ड्यूटीज और राइट्स को इनसेपरेबल बताया गया है। जब हमारा ओरिजिनल Constitution बना था 1950 में, जब ये लागू हुआ तो उसके अंदर सिर्फ fundamental rights दिए गए थे, फंडामेंटल ड्यूटी का जिक्र उस टाइम पे नहीं था। Fundamental Duties को Part IV में Article 51A में ऐड किया गया बाय 42nd Amendment Act on 1976, और ये इंस्पायर्ड था यूएसएसआर से। बहुत सारे डेमोक्रेटिक कंट्रीज के Constitution में आज भी फंडामेंटल ड्यूटी नाम की कोई चीज नहीं है, जैसे यूएसए, कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इनके Constitution Fundamental Duties की बात ही नहीं करते। सिर्फ जापान का एक Constitution ऐसा है जहां Fundamental Duties और fundamental rights को इनसेपरेबल बताया गया है। अब बात करते हैं सरदार Swaran Singh Committee की रिकमेंडेशन की। तो कहानी समझिए, कहानी है उस दौर की जब पूरे भारत में इमरजेंसी लगी हुई थी। इंदिरा गांधी की सरकार थी और कांग्रेस पार्टी चाहती थी कि लोग जो ये विद्रोह कर रहे हैं, लोग क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, उनको अपने अधिकारों के साथ-साथ उनकी ड्यूटी का भी पता होना चाहिए। और इसी वजह से कांग्रेस ने सेटअप किया सरदार Swaran Singh Committee को और उनको कहा गया कि आप Fundamental Duties के बारे में रिकमेंडेशन दीजिए। कमेटी ने रिकमेंड किया कि Fundamental Duties के एक नए चैप्टर को ही Constitution में ऐड कर दिया जाए और कहा कि सिटीजन्स को अपने राइट्स के साथ अपनी ड्यूटीज का भी पता होना चाहिए। 1976 में कमेटी की रिकमेंडेशन पे आया 42nd constitutional amendment और इस अमेंडमेंट को मिनी Constitution भी कहा जाता है क्योंकि इस अमेंडमेंट में बहुत सारे अमेंडमेंट किए गए थे और इसमें Part IV A Article 51 में Fundamental Duties को ऐड कर दिया गया। सरदार Swaran Singh Committee ने हालांकि सिर्फ 8 Fundamental Duties को ऐड करने की बात की थी, लेकिन एक्चुअली में ऐड किया गया तो वो 10 Fundamental Duties को ऐड किया गया।
अब कौन सी रिकमेंडेशन जो सरदार Swaran Singh Committee ने की थी बट उनको नहीं माना गया, वो ये है। ये याद कर लीजिए कि उन्होंने कहा था कि पार्लियामेंट के पास ये पावर होगी कि वो पेनल्टी लगा सकती है और पनिशमेंट लगा सकती है यदि कोई व्यक्ति अपनी Fundamental Duties को पूरा नहीं करता। इस रिकमेंडेशन को नहीं माना गया। ये रिकमेंडेशन भी दिया गया कि जो ये पेनल्टी और पनिशमेंट दी जाएगी इसको किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में क्वेश्चन नहीं किया जा सकता, इसको भी इंसर्ट कीजिए। हालांकि इस रिकमेंडेशन को भी नहीं माना गया। और duty to pay taxes to be a fundamental duty, इसे भी नहीं माना गया। आइए अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वो है लिस्ट ऑफ Fundamental Duty. इसको याद करने का ना एक तरीका है, बहुत आसान तरीका है। एबीसीडी तो याद करी होगी ना आपने, ये याद कर लीजिए A B C D E F G H I J K, और ये याद नहीं होता तो ये देख लीजिए।
B C D E F G H I J K L.
अब बात करते हैं कि ये वर्ड स्टैंड किस लिए करता है। ए स्टैंड करता है अबाइड बाय द एंथम, यानी पहली आपकी जो ड्यूटी है वो ये है कि आप भारत के सभी institutions को, सभी ideals को, National Flag और National Anthem को रिस्पेक्ट दोगे। बी से बापूजी, यानी हर उस व्यक्ति जिसने भारत की स्वतंत्रता में योगदान दिया था, हमारे जो ideals हैं आप उनको चेरिश करोगे और फॉलो करोगे। सी से कंसोलिडेशन, यानी भारत की sovereignty, unity और integrity के लिए आप हमेशा खड़े रहोगे और उसे प्रोटेक्ट करोगे। डी स्टैंड्स फॉर डिफेंड, यानी जब भी जरूरत पड़ेगी आप अपनी कंट्री को डिफेंड करने के लिए और भारत की सेवा करने के लिए हमेशा तैयार रहोगे। ई स्टैंड्स फॉर इक्वालिटी, यानी आप पूरे भारत में भाईचारे को बढ़ाओगे और औरतों के प्रति औरतों के सम्मान की बात करोगे, और ये हर धर्म, हर भाषा, हर रीजन में, हर सोसाइटी में प्रमोट किया जाएगा। एफ स्टैंड्स फॉर फोर्ट्स, यानी हमारे देश में क्या कल्चर था, राजे महाराजे थे, उन्होंने फोर्ट्स बनाए बहुत सारे। तो इससे याद कीजिए कि हमारी एक Fundamental Duty है कि हम अपने देश के कल्चर को, रिच हेरिटेज को हमेशा चेरिश करेंगे और प्रिजर्व करेंगे। जी स्टैंड्स फॉर ग्रीन, यानी फॉरेस्ट, और हम क्या करेंगे, अपने नेचुरल एनवायरनमेंट को, फॉरेस्ट को, लेक्स को, रिवर्स को, वाइल्ड लाइफ को, लिविंग क्रिएचर्स को प्रोटेक्ट करेंगे और इंप्रूव करेंगे। एच स्टैंड्स फॉर ह्यूमनिज्म, यानी हम साइंटिफिक टेम्पो डेवलप करेंगे, ह्यूमनिज्म डेवलप करेंगे। I stands for I for I, यानी लड़ाई नहीं, हम किसी भी पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज नहीं करेंगे, उसकी सुरक्षा करेंगे और वायलेंस से दूर रहेंगे। जे जैक फॉर ऑल, यानी हम सभी लोग सभी स्पीयर्स में अपने आप को बढ़ाने की और next level, higher level achieve करने की कोशिश करेंगे। एंड के यानी किड, हर उस बच्चे को जो 6 साल से 14 साल के बीच में है, ये हमारी ड्यूटी होगी कि हम उसे एजुकेशन प्रोवाइड कराएंगे। अब आप कहेंगे कि ड्यूटी तो 10 इंसर्ट हुई थी, 11वीं कहां से आई? तो 11वीं 2002 में 86th amendment से ऐड की गई।
आइए अब बात करते हैं कुछ करेक्टरिस्टिक्स, कुछ फीचर्स जो Fundamental Duties के होते हैं। कुछ एक फंडामेंटल जो ड्यूटीज है ना, वो मोरल ड्यूटीज होती हैं, जैसे noble ideals को चेरिश करेंगे, और कुछ सिविक ड्यूटीज होती हैं जैसे हम National Flag और National Anthem को सम्मान देंगे। कुछ एक ड्यूटीज हैं जो बहुत ही ओल्ड और ट्रेडिशनल वैल्यूज रखती हैं, जैसे भारत के कल्चर को, भारत में जो मल्टीकल्चरल है उसको प्रमोट करेंगे और प्रैक्टिस करेंगे। Fundamental Duties ध्यान रखिए सिर्फ और सिर्फ भारत के नागरिक के लिए लागू होती हैं और ये नॉन सिटीजन पे अप्लाई नहीं होती। Fundamental duties are non justiciable, मतलब अगर किसी व्यक्ति ने फंडामेंटल ड्यूटी को पूरा नहीं किया तो कोई उसे कोर्ट में ले जाके चैलेंज नहीं कर सकता कि आपने फंडामेंटल ड्यूटी को पूरा क्यों नहीं किया। आइए अब बात करते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ Fundamental Duties, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो सबसे पहली बात, Fundamental Duties एक रिमाइंडर की तरह काम करती हैं हर सिटीजन के लिए। ये याद दिलाती रहती हैं कि आपकी अपने देश के, अपने लोगों के प्रति, अपने सोसाइटी के प्रति एक जिम्मेदारी है जो आपको निभानी है। ये उन लोगों के लिए एज अ वार्निंग भी काम करती हैं जो एंटी नेशनल हैं, जो हमारे देश के खिलाफ सोचते हैं और जो हमारे देश के खिलाफ की गई गतिविधियों में इन्वॉल्व रहते हैं। जैसे कोई व्यक्ति यदि National Flag को जलाता है या कोई पब्लिक प्रॉपर्टी को डिस्ट्रॉय करता है तो ये ड्यूटीज उनके खिलाफ भी जाती है। तीसरी इंपॉर्टेंस, ये ड्यूटी एक सेंस ऑफ डिसिप्लिन और कमिटमेंट देती है हर भारतीय को। ये भारतीय कोर्ट्स को कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ लॉ को डिफाइन करने में भी मदद करती है। ये पार्लियामेंट को अधिकार देती हैं कि यदि कोई व्यक्ति अपनी फंडामेंटल ड्यूटी को पूरा नहीं कर रहा तो पार्लियामेंट के पास ये अधिकार होगा कि वो पेनल्टी और पनिशमेंट लगा सकते हैं। आइए अब बात करते हैं Fundamental Duties को लेकर किए गए क्रिटिसिज्म के बारे में। तो लिस्ट जो है ना Fundamental Duties की, ये एग्जॉस्टिव नहीं है, मतलब ये मोटा-मोटा कवर करते हैं, ये बहुत कुछ जो कवर करना चाहिए वो कवर नहीं करते। जैसे हर व्यक्ति को अपना वोट देना चाहिए, टैक्सेस पे करने चाहिए, फैमिली प्लानिंग करनी चाहिए, ये भी तो एक फंडामेंटल ड्यूटी है, लेकिन ये उसको कवर नहीं करते। कुछ एक ड्यूटीज तो इतनी वेग और एम्बिगुअस है ना कि वो समझ में ही नहीं आता, और ये duties merely as a code of moral precept serve करती हैं, बिकॉज कोर्ट में तो एनफोर्स किया नहीं जा सकता। ड्यूटीज आर सुपरफ्लोज, कई तो बहुत जरूरत से ज्यादा ड्यूटीज दे दी। लोग अपनी ड्यूटीज को बहुत हद तक तो वैसे ही फॉलो करते हैं। क्रिटिक्स ये भी कहते हैं कि आपने नया चैप्टर क्यों ऐड किया Constitution में, अगर आपको फंडामेंटल ड्यूटी लेकर ही आनी थी तो आप इसको चैप्टर 3 में fundamental rights के साथ ही रख देते। आपने क्योंकि इसके लिए एक नया चैप्टर इंट्रोड्यूस कर दिया Constitution में, चैप्टर 4A, तो इसी वजह से इनकी वैल्यूज आपने कम कर दी।
आइए अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट केस लॉ की। सबसे पहला और सबसे important case law MC Mehta versus Union of India. आपने पढ़ा भी होगा, इस केस लॉ ने बहुत कुछ चेंज कर दिया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अंडर आर्टिकल 51 ए जी ये केंद्र सरकार की ड्यूटी है कि वो ऐसे लेसन्स बनाए क्लासरूम्स में, इंस्टीट्यूशंस में, जो लोगों को बताएं कि आप अपने देश के नेचुरल एनवायरनमेंट को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हो, कैसे इंप्रूव कर सकते हो। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि ऐसी टेक्स्ट बुक बनाइए और उनको फ्री डिस्ट्रीब्यूट करिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में, जिसके अंदर ये दिया गया हो कि आपकी जो फंडामेंटल ड्यूटी है नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना, वो आप कैसे कर सकते हैं। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा आप keep the town clean, keep the village clean, keep the city clean तरह के प्रोग्राम साल में कम से कम एक बार चलाइए ताकि लोगों को अपनी फंडामेंटल ड्यूटी जो एनवायरनमेंट से रिलेटेड है उसके बारे में पता रहे। दूसरा केस लॉ आता है Bijoy Emmanuel versus state of Kerala, 1986 का ये केस लॉ है। इसकी ना कहानी याद कर लेना। बिजॉय इमैनुअल और इसके साथ इसकी दो बहनें थी जो कि जेहोवा विटनेसेस थे। जेहोवा विटनेसेस क्या होते हैं, उनका एक धार्मिक विश्वास ये है कि बहुत ही जल्दी संसार खत्म हो जाएगा और वो सिर्फ भगवान को ही पावरफुल मानते हैं और किसी चीज को ना तो वो प्रे करते हैं ना किसी और की अथॉरिटी में मानते हैं। तो ये जो तीनों बच्चे थे ये स्कूल में जाते हैं और स्कूल में इनको कहा जाता है कि भाई आप जनगण मन गाइए, और ये तीनों बच्चे जनगण मन गाने से मना कर देते हैं। स्कूल क्या करता है, स्कूल इनको निकाल देता है। अब जब ये स्कूल से निकाले जाते हैं तो इनके पेरेंट्स केरला हाई कोर्ट में एक रिट लगाते हैं under article 25 of the Indian constitution कि हमारा अधिकार है, फंडामेंटल राइट है कि हम अपने रिलीजन को फॉलो कर सकते हैं, इसलिए जो स्कूल ने बच्चों को निकालने का डिसीजन दिया है ये बिल्कुल गलत है। केरला हाई कोर्ट इनकी पिटीशन को डिसमिस कर देता है और स्कूल ने जो बच्चों का एक्सपल्शन किया है उसको जस्टिफाई कर लेता है। ये बच्चे फिर अपने केस को लेके पहुंचते हैं सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट अपनी जजमेंट में इन बच्चों के फेवर में जजमेंट देता है और कहता है कि इन्होंने कोई भी अपराध नहीं किया। इसीलिए कोर्ट ने यह भी कहा कि आप इन बच्चों को वापस स्कूल में एडमिशन कीजिए और हाई कोर्ट के डिसीजन को सुप्रीम कोर्ट पलट देता है। ये हो गए हमारे फंडामेंटल राइट्स खत्म। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वो जो अंगूठे का निशान आता है ना उसको हल्का सा प्रेस कर दीजिए यार, मेरे को भी मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं भी आपके लिए ऐसे ही वीडियोस बनाता रहूं। स्वस्थ रहिए, सशक्त बनिए। जय हिंद, जय भारत।